हलो एवरिवान मैं पूजा और दोस्तों स्वागत करते हूँ आपका स्ट्रेस फ्री गार्डनिंग पर आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इंग्लिश आइवी की जिसको वेक्स आइवी भी बुलाते हैं इसकी रिपॉर्टिंग और कियर हाला कि इस पर वीडियो और रेडी है कंप्लीट लेकिन उसमें रिपॉर्टिंग करकर नहीं दिखाई गई है स्वाइल मिक्षर भी आपको बताऊंगी गमला कैसा इस्तमाल करें वह भी आपको दिखाऊंगी सुबह का समय है दोस्तों हो सकता है शोर आपको बैक्राउंड में थोड़ा सा सुनाई दे तो उसके लिए सारी चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर हम रिपॉर्ट करेंगे इस खुबसूरत से प्लांट को जो की सकलेंट फैमिली से आता है और जो प्लांट सकलेंट फैमिली से आते हैं उनका आपको पता होगा उनमें पानी स्टोर र तो पानी कम स्टोर रहता है लेकिन फिर भी ये प्लांट जो है पानी कम ही मांगते हैं पानी और अगर मिट्टी का बैलन्स इन में अच्छा बना लेते हैं तो ये प्लांट चलते हैं सर्दियों में ये प्लांट काफी खूबसूरती से बढ़ता है लेकिन गर्मियों में तो चलिए पहले बात करते हैं सॉयल मिक्स्चर की तो दोस्तों सॉयल मिक्स्चर की अगर बात करूं कुछ इस तरीके का सॉयल मिक्सर हमें लेना होगा जिसमें यह देखिए दो भाग होंगे हमारी नॉर्मल गार्डन सॉयल के गार्डन सॉयल बिल्कुल नॉर्मल है कोई चीक ले रही हूं दो भाग है गार्डन सॉयल और उसमें थोड़ी सी कोकोपीट है बिल्कुल ही आप लगा लेजिए 10-15% ही कोकोपीट आपको लेनी है अगर आपकी गार्डन सॉयल जो है वो बहुत ज़्यादा चीकनी है तो कोकोपीट की मातरा आपको बराबर लेनी है फिर आप रीवर सेंड नहीं लेंगे ये आपको बिल्कुल भी फिर नहीं लेना है और इसमें 15% तक ही आप लगा लीजिए मैं ले रही हूं वर्मी कमपोस्ट किये देखे बिल्कुल बनी हुई खाद है बिल्कुल ही इस तरीके की है काला सा रंग हो जाता है जब खाद जो है बहुत अच्छी बनी होते तो ये सॉयल मिक्शर मैं ले रहे हूं साथ में दोस्तों हमें मिलाना होगा एक चमच फंजी साइड भी फंजी साइड जरूर मिलाएगा क्योंकि इसकी जड़ों में फंगस का अटैक बहुत जल्दी होता है इसलिए हमें फंजी साइड जरूर लेना अगर बात करूं गमले की तो दोस्तों गमला मैं इसके लिए कुछ इस तरीके का ले रही हूं मिट्टी का गमला है ये और इसमें नीचे मैंने पत्थर डाले हैं कुछ ये वाले बजरी जिसको हम बोलते हैं वो डाली है इसके नीचे और अब हम इसमें रिपॉट करेंगे गमले का साइज जो है आप देख लीजी जादा बड़ा नहीं है इससे बड़ा गमला हमारा नहीं है तो साइज आपको पता लग गया होगा देखिए ये गमला जो है थोड़ा भुर रहा है इसको पेंट की जरूरत है खैर दोस्तों मिट्टी का गमला अगर आप लेंगे कि इसी भी सक्यलेंट के लिए तो बहुत अच्छा काम करता है तो यह गमला मैं इसके लिए ले रहे हूं गमले का साइज करीब करीब आप देख सकते हैं चे इंच साथ इंच के आसपास ही है इसे बड़ा नहीं है देखिए दोस्तों जिस मिट्टी में यह आया है वो बिलकुल ही रीवर सैंड है उसमें सैंड के मातरा जादा है बहुत जादा सैंड के मातरा है देखिए अपने आप सारी भूर रही है इन्होंने भी रीवर सैंड के मातरा इसमें बहुत जादा ले रखिए तो सॉयल मिक्शर इसका काफी अच्छा है आपने आप गिर रहा है तो इसकी टैंशन नहीं रहेगी तो इसकी जड़े ना छेडे ये प्लांट थोड़ा सेंसिटिव होता है जड़े छेडी जाती है तो प्रॉब्लम हो जाती है अब हमें जो पानी देना है उसमें भी फंजी साइड मिला लेना है तो एक चमच हमने मिलाया था मिट्टी में और ये आधा चमच मैं मिलाऊंगी कि पानी आप यहां पर में घ्लास में डालकर दिखा रहे हूं तो कम से कम अगर इसमें एक मग पानी जाता है तो भी आपको आधा चम गची मिलाना है क्यूंकि हमने मिटी मिला लिया है तो इस तरीके से आपको fungicide का ही पानी इसको देना है first time में और महिने में एक बार आप ऐसे ही पानी जरूर दें इसको ताकि fungus की problem इस plant में ना हो इस plant में fungus की problem या जड़ों की जो problem होती है वो जादा होती है जिसके कान plant खराब हो जाता है तो fungicide का इस्तमाल आपको जरूर करना है इस plant के लिए या किसी भी succulent के लिए महिने में एक बार इसका इस्तमाल करेंगे तो plant खराब नहीं होगा और fungicide की बात बता दो दोस्तों जरूरी नहीं है आपको यहीं मिले जो भी आपको locally मिल जाता है आप लीजिए सिर्फ उसमें यह होना चाहिए कि सिस्टेमाटिक आपको जरूर देखना है कंपनी या ब्रैंड कोई भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता सिस्टेमाटिक होना चाहिए तो वो आपके plant के लिए काफी अच्छा काम करता है यह फंगस के साथ साथ जो कीट नाशका भी काम करता है मिट्टी में तो प्रॉब्लम नहीं होती है तो दोस्तो रीपोर्टिंग अब हमारी हो गई है केर की बात करूँ तो सर्दियों में इसको हमें हलकी धूप जरूर देनी है ऐसा नहीं है कि सर्दियों में इसको आप बिल्कूली ठंडी जिगहां पर रखेंगे जहां पर गर्माईश हो और 2-3 घंटे की धूप प्लांट पर लग जाए हलकी वाली तो वो आप जरूर दे सर्दियों की धूप वैसे भी ठंडी रहती है तो इसकी टेंशन नहीं लेनी है फुल डे की भी मिलेगी तो भी प्रॉब्लम नहीं होगी लेकिन कम से कम 3 घंटे की 2 घंटे की धूप तो आपके प्लांट को जरूर मिले पतियां अगर आपको लगे जुलस रही है या खराब हो रही है तो फिर आप थोड़ा सा कम कर दें अगर जादा धूप दे रहे हैं नहीं तो सर्दियों में 2 घंटे की धूप तो आपको जरूर देनी है रीपॉट करते ही कभी भी प्लांट को धूप में ना रखे पहले आप एक दिन चाया में रखें दो दिन चाया में रखें उसके बाद एक घंटा फिर दो घंटा फिर तीन घंटा इस तरीके से धीरे धीरे धूप में ले कर जाएं तो दूप में आप इसको ऐसे लेकर जाएंगे ऐसा नहीं है अभी रीपॉट किया और उठा के हमने धूप में रख दिया इस बात का ध्यान रखना है सीधा धूप में नहीं रखना है पानी की बात करूँ तो दोस्तों जब नेक्स्ट अब हम पानी देंगे जब मिट्टी ज ज़्यादा हमें नहीं करना है इस बात का ध्यान रखना है महीने में एक बार पंजी साइड का पानी हम देंगे और इंसेक्टिसाइड का स्प्रे भी आप जरूर करें इसके पतियों के पीछे किसी ना किसी तरह तरीके के इंसेक्स का अटैक भी हो जाता है उसके लिए तो म गर्मियों में शेड मिले इस प्लांट को लेकिन नेट की चाया मिलेगी जाता अच्छा रहेगा यानि डबल नेट के नीचे आप इसको रख सकते हैं इंडोर अगर रखेंगे तो यह प्लांट इतना खुर्चूरती से नहीं बढ़ता है हाला कि माना जाता है कि इंडोर का यह प्लांट है लेकिन किसी विंडो के पास आप रख सकते हैं जहां पर आसपास मौश्चर भी बना रहे या फिर पंखे की हवा इस पर ना लगे और विंडो के पास लाइट के साथ हलकी फुलकी धूप छनकर इस पर लग जाए और ठंडक सी मिलती रहे गर्मियों में यह आराम से गर्मियों में भी ग्रूब करेगा इस तरीके से आपको रीपॉर्टिंग करनी है और सौयल मिक्शर लेना है गर्मियों में थोड़ी सी देख भाल अगर कर लेते हैं पहला साल गर्मिय का इसका निकाल लेते हैं फिर यह प्लांट आपके गार्डन से कभी नहीं जा बाइ बाइ बाइ